हम लाते हैं टॉप न्यूज़, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ।
अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम Spot Light. नाज़रीन, एक बहुत बड़ी डेडलाइन पाकिस्तान के लिए आ रही है और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दी है आज से दो रोज़ बाद 10 नवंबर की। और अगर इस पर अमल दरामद नहीं होता तो मुल्क में होने वाले इंतखाबात ना वक्त पर हो पाएंगे और ना ही हाल ही में होने वाली मरदमशुमारी के मुताबिक हो पाएंगे। तकरीबन 30 अरब रुपए की लागत से होने वाली मरदमशुमारी के हतमी नताइज अगले बरस अप्रैल में जारी किए जाएंगे, जबकि आम इंतखाबात की तारीख आप सबको मालूम होगा अगस्त की दी गई है। इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ है कि इस नई मरदमशुमारी के गैर हतमी नताइज की बुनियाद पर अगर इंतखाबात करवाने हैं तो इसके लिए एक आईनी तरमीम लानी होगी, जिसके लिए दो तिहाई अक्सरियत की ज़रूरत है। अब सरकार का जो इसरार है वो ये है कि उन्होंने आईनी इंतखाबात बिल को सारी जमातों से मुशावरत असेंबली में पेश किया, लेकिन फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर सियासी जमातों ने इस पर एतराज़ात उठा दिए। पीपल्स पार्टी कहती है कि इस बिल को मुश्तरका मुफादात काउंसिल यानी सी सी आई सी सी आई से मंजूर करा दिया जाए, जबकि एम क्यू एम ने तो मरदमशुमारी को ही मुतनाज़ करार दिया है और पहले से ही इसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में जा चुकी है। तो सवाल ये है कि इस सियासी खींचा तानी में क्या इंतखाबात वक्त पर हो पाएंगे या एक निगरान सेटअप आएगा जो सबकी मंशा के मुताबिक मरदमशुमारी, हल्का बंदियाँ और फिर इलेक्शन करवाएगा, और ये कितनी देर तक रहेगा? अगर ऐसा हुआ तो सवाल ये है कि फिर निगरान सेटअप जो है वो वाकई में कितना लंबा होगा। अब से कुछ घंटों पहले सुप्रीम कोर्ट ने भी नवाज शरीफ को नाअहल करने पर इनकी जो नज़रसानी अपील की तफसीली फ़ैसला है वो उन्होंने जारी कर दिया है और फ़ैसले में उन्होंने कह दिया है कि पनामा फ़ैसले में कब जो गलतियाँ थीं उसकी निशानदगी जो है वो नहीं हुई जिस पर नज़रसानी की जा सके। इस अहम फ़ैसले के बाद क्या नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ होने वाली कानूनी चाराजोई में तमाम रुकावटें जो हैं वो दूर हो गई हैं? तो नाजरीन, ये सारे मामलात हैं और इसी तनाजुर में हमने कुछ साउंड बाइट्स आज की सियासतदानों की इकट्ठी की है, वो आपको दिखा देते हैं।
जमहूरियत अपने पाँव जमा रही है, उसके पाँव जमने नहीं दिए जाते। और अफसोस होता है जब पीपल्स पार्टी जैसी कोहना मश्क सियासी जमात भी एक ऐसा काम करती है जो जिसकी खुद भी वो वजाहत पेश नहीं कर सकते। और पूरी पीपल्स पार्टी में सिर्फ आसिफ जरदारी साहब इस वक्त ये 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 फरीज़ा सर अंजाम दे रहे हैं कि वो अपनी पार्टी को ये हदायत कर रहे हैं कि किसी तरह की किसी भी कानून साजी में हिस्सा नहीं लेना। हालांकि।
आइनी और कानूनी तकाजे इल्तवा की तरफ जा रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए, वक्त पे इलेक्शन होने चाहिए, क्योंकि सारे सियासतदान यही कह रहे हैं, काम ऐसा नहीं कर रहे।
दोबारा
सर सर दोबारा।
सवाल कर।
सवाल ये नवाज शरीफ ने जो पार्लिमानी पार्टी पांच बंदों की की है उसके बारे में आप क्या कहते हैं?
बड़ी देर की है मेहरबान में आते आते।
तो नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना अफजल साहब इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शरीक है सेनेटर सस्सी पलेजो साहिबा, आपका भी बहुत शुक्रिया। और पीटीआई की तर्जुमानी कर रहे हैं सेनेटर नुमान वज़ीर खटक साहब, बहुत शुक्रिया। और लाहौर से हमें ज्वाइन कर रहे हैं तज्ज़िया के लिए मारूफ सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार आरिफ निज़ामी साहब, सब आपका भी बहुत शुक्रिया। आरिफ निज़ामी साहब, आपसे शुरू करती हूँ। जो बयानात आ रहे हैं और जिस तरफ सियासत जारी है, लोग ये कह रहे हैं कि इलेक्शंस हो नहीं पाएंगे। कबल वक्त इलेक्शंस का मुतालबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो कर रही है, मगर फिर लोग ये भी कह रहे हैं कि जी कबल वक्त इलेक्शंस भी नहीं हो पाएंगे। आपको क्या नज़र आ रहा है?
इस जैसे आपने ख़ुद कहा कि पीटीआई मुतालबा कर रही कि इलेक्शन जो है वो आ, इस असम्बली की मुद्दत से पहले करा दिए जाएँ और फौरी तौर पर डिज़ोल्व कर दी जाए असम्बली, बल्कि इमरान खान साहब तक इस हद तक भी कहते हैं कि मैं के पी की असम्बली डिज़ोल्व करने को तैयार हूँ यूनिलेटरली।
हम्म
लेकिन बाकी पार्टीज़ जो हैं वो इससे मुत्तफ़िक नहीं हैं, वो कहती हैं इलेक्शन वक्त पे होने चाहिए।
हम्म
आ, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पीपल्स पार्टी और हुक्मरान जमात के दरमियान इस मामले में इत्तफ़ाक़ राय नहीं है। वो कहते हैं इसको पहले लेके जाएं काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट।
हम्म
हुक्मरान जमात एक तरफ तआवुन भी चाहती है पीपल्स पार्टी, जरदारी साहब के ख़िलाफ़ उन्होंने तोपें भी अपनी खोल दी हैं। मसलन आज शहबाज शरीफ साहब ने उन पर बड़ा रकीक हमले किए, छः बिलियन डॉलर की करप्शन का उनका कहा कि उनके पास सबूत मौजूद है।
हम्म तनकीद की उन पे। हम्म मगर निज़ामी साहब, चूंकि मैंने आगे बढ़ना है, आप लाहौर शहर में बैठे हुए हैं, ये बताइए कि बात ये हो रही है कि जी शायद जाएं कि केयर टेकर गवर्नमेंट आए, केयर टेकर गवर्नमेंट जो है फिर वो रहे और फिर वो हल्का बंदियां और सेंसस सही मायने में कराए और फिर इलेक्शन हो।
तो खान साहब जो हैं उनके तो पहले ही इत्तफाक नहीं कर रहे।
आप भी कुछ यही कुछ सुन रहे हैं?
नहीं नहीं, ये ये मैं इससे देखें ना, केयर टेकर गवर्नमेंट तो यानी कि जब असम्बलियाँ डिज़ोल्व होंगी बनेगी, उसका एक ही मैंडेट होगा इलेक्शन कराना।
जी।
केयर टेकर गवर्नमेंट पे अदरवाइज़ मेरा नहीं ख्याल कि शायद पीटीआई तो राज़ी हो जाए, कोई और आ, पार्टी राज़ी होगी, क्योंकि एक ऐसा चोर दरवाज़ा होगा कि अगर इलेक्शन पोस्टपोन हुए और उस बारे में सुप्रीम कोर्ट से कोई सैंक्शन ली गई तो मामलात फिर आगे से आगे ही चले जाएंगे और ये सारा मसला जो है ये सियासतदानों के हाथ से निकल जाएगा।
हाँ, ठीक,
इसलिए बेहतर यह है कि ये आपस में कल दोबारा इजलास होना है, ये बैठ के कोई कंसेंसस कर लें। फिर आपको पता ही है कि जो आउट ऑफ जॉब पॉलिटिशियन हैं, कुछ रिटायर्ड जर्नैल हैं, कुछ और लोग हैं जो वाकई जेनुइनली समझते हैं कि इस मुल्क में टेक्नोक्रेट्स की गवर्नमेंट होनी चाहिए।
ठीक,
टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट भी एक चोर दरवाज़ा जिसके ज़रिए वो लोग जो इलेक्ट नहीं होना चाहते <clears throat> वो अपना दाव लगाना चाहते हैं।
चोरी चोरी छुपे छुपे, आपके कहने का मकसद ये है।
ये पॉलिटिशियंस के लिए बेहतर है कि इस पर कंसेंसस कर लें।
ठीक ठीक। नुमान वज़ीर खटक साहब, आपने आरिफ निज़ामी साहब की बात सुन ली, क्या आपको नहीं लगता कि वाकई में कंसेंसस हो जाना चाहिए? क्योंकि अगर केयर टेकर सेटअप आ जाए और लंबा चला जाए तो फिर तो मामला ख़राब हो जाएंगे, आपके हाथ से निकल जाएंगे।
देखिए जी, जहाँ तक मुझे लग रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस टाइप चीज़ बनने वाली है और ये पीएमएलएन चाहती है कि ऐसा क्राइसिस हो, इलेक्शन ना हो, डिले हो जाए और ये एक मजलूम पार्टी बनकर सामने, क्योंकि they are in trouble at this moment, they are at the very weak edge.
आवाज़ कम है ज़रा।
और जो अदालत का फैसला आज जो आया है इसको बड़ी नेगेटिव इमेजिंग हो रही है सारी।
जी।
ये चाह रहे हैं क्राइसिस होकर एक एक मजलूम बनकर निकला है। अब ये है कि अगर आप ये कहते हैं नोटिफिकेशन ये कराना चाहिए, नोटिफिकेशन तो अगर आना है सेंसस का मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर आता है, वो तो अप्रैल मई में जाकर नोटिफिकेशन आएगा, अगर वो उसका इंतज़ार करते रहे।
हम्म
प्रोविजनली इसको कराना, प्रोविजनली आप इसको कराते हैं, अगर अमेंडमेंट मूव भी करते हैं, जो ये सो रहे थे, चाहिए तो दो महीने पहले गवर्नमेंट को चाहिए कि मूव करना चाहिए था और उसको ये टाइम पर सारा कुछ होना चाहिए था, नहीं किया।
हम्म
अब आप करते हैं, प्रोविजनली कराते हैं, आपके ख्याल में ये कोर्ट में चैलेंज नहीं हो जाएगा?
ये बहुत अहम पॉइंट है।
ये कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा।
राना अफजल साहब, ये बात हो रही है कि अगर आप इसको वैसे ही आप कर देते हैं और कंसेंसस नहीं बिल्ड करते, आप इसको पास कर देते हैं, तो फिर तो ये कोर्ट में जाके चैलेंज हो जाएगा, फिर क्या होगा?
देखिए, मुझे बड़ी हैरत हो रही है ये बातें सुन के। कंसेंसस किसके साथ करना है? पूरे पाकिस्तान के नुमाइंदे तो नेशनल असेंबली में बैठे हैं। कौन सा हल्का है पाकिस्तान का, ज़मीन का टुकड़ा है जो रिप्रेजेंटेड नहीं है वहाँ पे? तो किससे कंसेंसस? यही यही तो रिप्रेजेंटेटिव हैं। अगर इनमें कंसेंसस नहीं होता,
मगर इन्हीं के साथ तो कंसेंसस नहीं हो रहा ना। एमक्यूएम कह रही है कि जी हमें सेंसस कबूल ही नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रही है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में चले जाएं।
देखिए ये एक जमहूरी मुल्क है, एंड ऑफ the day जमहूरियत के साथ फैसला होगा, इसमें कोई पार्टीज की बात नहीं है।
जी।
पाकिस्तान के अक्सरियत नुमाइंदे जो फैसला करेंगे वो पाकिस्तान का फैसला होगा। यही प्राइम मिनिस्टर कैसे बनता है?
तो आप आप इन काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में भेजेंगे, आमादा हो जाएंगे?
देखिए, ये अब कल कमेटी, मैं उस कमेटी में तो नहीं हूँ और कमेटी इसके अंदर अगर वो उस ऑप्शन पे आती है।
अच्छा
आज बात क्या हो रही है, टाइम कंस्ट्रेंट है। आपने भी अपनी इंट्रो शुरू की कि 10 अप्रैल की डेट आ गई है।
जी।
मेरा ख्याल है कि अगर हम पाँच सात दिन के अंदर भी कर लेंगे तो इलेक्शन कमीशन अपने काम को शायद तेज़ी से कर लेगा, बेहतरी से कर लेगा, कोई ऐसी होना नहीं चाहिए।
हम्म हम्म
लेकिन देखें, इन सारी पार्टियों ने कंसेंसस बिल्ड कर लिया था एंड then उसके बाद कुछ पार्टियां स्लिप आउट हो रही हैं।
हम्म
ये ये बड़ी हैरत की बात है और ये आपको एज इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट पता करना चाहिए कि जो स्लिप आउट होके नए उसके ऊपर आ गई हैं आइडियाज़ के ऊपर, वो आइडियाज़ उनके जेन्युइन हैं, आइडियाज़ स्पॉन्सर्ड हैं, वो आइडियाज़ उनके क्या उनको सेकंड थॉट आ गई है।
चलिए इन इनसे पूछ लेते हैं
तो हम तो बिल्कुल यूनानिमसली पास, उसके लिए इजलास बुलाया गया था।
जी। दो नवंबर को जी राना अफजल साहब की बात एक तरीके से सही है, हमने जो स्टेटमेंट्स पढ़ी थी उसके अंदर तो कोई ना कोई कंसेंसस हो गया था। ये यकदम क्यों आप लोगों को काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की बात याद आई?
नहीं नहीं मुनीज़ा, इस तरह बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, पहली बात ये कि ये सारी पार्टीज़ अपने आप को जमहूरी कहती हैं, हम भी शक की कोई उसमें ढूंढना नहीं चाहते। तो जमहूरियत की जो स्ट्रेंथ हम ड्राइव करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से करते हैं, और उसमें क्योंकि सूबे मामला चलाते हैं, आपके फेडरेटिंग यूनिट्स जो हैं वो मिलकर फेडरेशन बनाते हैं।
हम्म हम्म
जो आदमशुमारी हुई है क्योंकि पड़ोस के मुल्क में नहीं हुई, हमारे सूबों में हुई है, तो एक तो उनकी पहले से कंट्रोवर्शियल एस्पेक्ट्स तो रहे हैं, उसको भी अभी तक वो नहीं, पूरी मुकम्मल तो रिपोर्ट आना बाकी है।
हम्म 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 हम्म
इनिशियल जो अभी नताइज आए हैं उस पर भी रिजर्वेशंस अपनी शो कर चुके हैं सूबे, ख़ासतौर पर सिंध की मैं बात करूँगी, उसकी नुमाइंदगी अगर मैं यहाँ कर रही हूँ तो उसमें आपकी ज़ाहिर बात है अगर आप कोई कानून साजी करते हैं, आप नहीं कहेंगे कि वही सड़क में भी कानून साजी कर सकते हैं, उसके लिए फोरम होता है पार्लियामेंट।
हम्म हम्म।
तो जब किसी चीज़ में कोई ऐसा नुक्ता, कोई कंट्रोवर्शियल एस्पेक्ट आ जाता है, कोई कंट्राडिक्शन, तो आप फिर सेंसस हो, इंडस्ट्रीज़ हो, पोर्ट्स हो, ऑयल एंड गैस हो, उसके लिए आपको फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट टू जो है वो उसके तहत इसम जो है सब्जेक्ट्स हैं वो सीसीआई में जो काउंसिल फॉर, तो
नहीं, वो बात हम समझ गए हैं कि उसका तौर तरीका क्या है, मगर हाँ,
उसका ये यहाँ है ना, यहाँ एक कंट्रोवर्सी पैदा हो चुकी है क्योंकि सूबा सिंध जो है बिल्कुल चाहते हैं, पीपल्स पार्टी बिल्कुल चाहती है कि वक्त पर हो, लेकिन ऐसी पखने लगी हुई हो
आप चाहते हैं कि इलेक्शन वक्त पे हो, मगर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर वही जमाते हैं ना जो पार्लियामेंट के अंदर हैं, तो उसके अंदर आपको क्या मिलेगा, जाने से क्या मिलेगा?
आपकी एक आईनी नहीं, तो फिर मैं कहूँ पार्लियामेंट के अंदर जो जमायत है हम सड़क पर क्यों नहीं हम एक रेजोल्यूशन लेकर आए, उसके लिए आईनी फोरम होता है ना, पार्लियामेंट है, एक चीज होती है जो आप सेनेट में करते हैं, अगर ये तो फिर आइन को भी छोड़ दें हम।
हम्म, ठीक।
अगर आइन की बात करनी है तो हर किसी, अगर हम एनएफसी की आज मिनिस्टर साहब ने बात की तो मैं कहूँ हम कहें कि अभी उन्हें से बैठी हम यहाँ एनएफसी का करें, भाई उसके लिए नेशनल फाइनेंस कमीशन बनी हुई है ना, एक जुडिशरी के जो फैसले हैं उसके लिए वो अदालत बनी हुई है।
हम्म। मगर मुझे सिर्फ ये बताइए कि जो 98 का सेंसस है, क्या आपको एक इलेक्शन कबूल होगा अगर वो 98 के सेंसस के ऊपर हो जाए?
नहीं जी, वो पुराने हो चुके, उसमें भी नए पर होना चाहिए।
तो नए पे होना चाहिए।
और इस हवाले से इनकी बाल जो है इनके कोर्ट में है मुस्लिम लीग नून के, वो मीटिंग बुला ले।
इनको क्या करना चाहिए?
आपको पता है इस वक्त काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग, उसमें भी जो एब्सोल्यूट मेजॉरिटी है इस वक्त हमारे सूबे पंजाब की, उसमें आपको पता है कि सब जो है मुस्लिम लीग के नून के लोग बैठे हैं सूबों से, एक एक में एक एक मेंबर जो, ये भी तो थोड़ा, लेकिन फिर भी हम चाहते हैं आईनी तकाजे, लेकिन इलेक्शन अपने वक्त पर होने चाहिए।
इनको क्या करना चाहिए? ठीक, ओके,
और ये पक्ष जो है ये हुकूमत चाहे तो उससे they can get rid of that you know controversial aspect.
देखिए, मैं इस पर सिर्फ ये ऐड करना चाहूँगा कि जो सेंसस हुआ वो अपोजिशन की जितनी डिमांड्स थी वो पूरी की गई। उस वक़्त हमारी आर्मी बिज़ी थी एक्सट्रीमिज़म टेररिज्म के अंदर, हमने बाव, उसके बावजूद को पौने दो लाख फ़ौजी वहाँ से विड्रॉ किए, क्योंकि ये अपोजिशन की डिमांड थी कि आर्मी की सुपरविजन में होना चाहिए। आर्मी की सुपरविजन में हुआ।
सेंसस से पहले जो प्लानिंग थी उसके ऊपर बेशुमार मीटिंग्स हुई, कोई ऑब्जेक्शन नहीं आया। जो जो इन्होंने डिमांड किया वो चीज़ें पूरी की गई। इनके डिस्ट्रिक्ट की एडमिनिस्ट्रेशन, लोकल गवर्नमेंट उसमें इन्वॉल्व हुई, डीसीज इनके इन्वॉल्व हुए, डीसीओज इन्वॉल्व हुए, ज़िले ज़िले का वो रिजल्ट आया।
हम्म
जब तक वो रिजल्ट टेबुलेट हुआ इन्होंने एक ऑब्जेक्शन नहीं किया। जब उसके रिजल्ट्स आए, जब देखें वो बाद में, वो सब बाद में गए।
रेजोल्यूशन हमारे पड़ी हैं, एजेंडा मोशन पड़े हैं, हम कोर्ट में गए हुए हैं। दो साल पहले से हमारी एक्सरसाइज सेनेट में तो कम से कम मेरी रेजोल्यूशन जो दो साल पहले आई, फाइनेंस के स्टैंडिंग कमेटी में आई, आपके आप आपके आदम शुमारी पहली बात है सुप्रीम कोर्ट ने करवाई है।
वो किस चीज की रेजोल्यूशन आई? नहीं, किस चीज की? आपको उस वक्त देखें इलेक्शन के ऊपर नहीं, मेरी बात सुन लेना, रिजल्ट के ऊपर आपने ऑब्जेक्ट करना था ना, रिजल्ट आने
मैं बेस्ट बिल्कुल हमने कहा आप काउंटर फाइल जो है जो
नहीं, मुझे
तरीके के ऊपर आपने किया।
वो है आपको मैं मैं थोड़ा एक एक मिनट दें।
नहीं अभी बता देना किस चीज पे ऑब्जेक्शन था। हाँ बताइए बताइए किस चीज पे ऑब्जेक्शन था?
जब आदमशुमारी होने वाली थी तो हमने कहा भाई आप यूनाइटेड नेशंस के स्टैंडर्ड्स जो है पायलट सेंसस करा के देखें, कुछ ब्लॉक जो है लेकर उसमें देखें आप, क्योंकि उंगलियां पहले से उठ रही थी, रूल्स बने हुए नहीं थे आपके शुमारियात खाते के, वो सारा इसहाक डार साहब के नीचे में
ठीक
पूरा उसके यूनाइटेड नेशंस का फॉर्म।
था, फंक्शनल बोर्ड में सूबों की नुमाइंदगी नहीं थी, गवर्निंग बॉडी में खैबर पख्तूनख्वा तो मौजूद बलोचिस्तान नहीं थे।
ठीक
खैर उसके बावजूद जब हुए तो उन्होंने हमने कहा नताइज सूबों के साथ शेयर करें, काउंटर जो है आपके जो है डॉक्यूमेंट्स हैं वो हमारे साथ शेयर करें। फिर हम पिटिशन में गए, फिर उसके बाद जो एक सेकंड एक
देखें ये गलत बात है।
जी,
रिजल्ट हर हर जिले के डीसी ने बनाया।
सेकंड फिर नहीं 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 फिर हमने कहा नहीं डीसी मैंने खुद मीटिंग जाकर की,
यस
डीसी इन्वॉल्व तो था ना ससी साहिबा
मैं मैं आपको बताऊं
था वो फाइनल रिजल्ट
जी,
दूसरे गए होंगे नहीं गएंगे, मैं अपनी मिसाल देती हूँ, मैंने तीन प्रेस कॉन्फ्रेंस की, डीसी के साथ मीटिंग्स की है, साहिली पट्टी के लोगों के पास भी गई, इस तरह और भी नहीं, डीसी के पास कोई भी वो नहीं थी प्रेस, वो डॉन से लेकर आपकी जो भी बड़ी अखबार हैं उसमें हमारे खदशात मौजूद है।
आपका डीसी नहीं गया, ठीक।
फिर वो पार्लियामेंट इंस्ट्रूमेंट एजेंट मोशन हो मोशन हो हम लेकर आए हैं, हम सेनेट में
अच्छा अच्छा,
खदशात एक्सप्लेन करें ना, एक्सप्लेन करें।
नहीं खदशात नहीं, सिंध असेंबली में बारहा वो चीजें पास की हुई हैं उन्होंने अपने, लेकिन बात यह है कि डिलिमिटेशन के लिए आप ऐसे हवा में तीर नहीं लगा सकते। आपको आपको सूबे आपके गुलाम नहीं है,
डिलिमिटेशन और चीज है,
डीलिमिटेशन तो बाद में होगी, पहले मर्दमशुमारी के ऊपर बात करें।
आप छोटे छोटे नहीं नहीं देखिए मुझे से फकत में एक सेकंड, छोटे सूबे आपकी किसी की न बाप की जागीर है न कॉलोनी है,
अच्छा ससी ए, एक सेकंड,
कौन कह रहा है
उसमें जो अगर कोई एक सेकंड मैं आ, बात करने दीजिए, उसमें अगर कोई कंट्रोवर्शियल चीज आएगी तो आपको मिल बैठकर वो चीज हल करनी पड़े। एक आईनी फोरम है उस पर बैठ जाएं।
नहीं इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि जाहिर है मामलात को हल तो करना है, मगर अच्छा ससी मुझे अलाउ मी प्लीज now.
आप कहते हैं ये भी कबूल करें ये भी कबूल करें, हम आपको रिजल्ट भी नहीं शेयर करेंगे तो
Arif Nizami साहब आपकी जानिब आऊंगी। देखिए यहाँ पे मामलात तो काफ़ी ख़राब हो गए हैं, सेंसस जो इतने अरबों रुपए लगा के हमने किया वो ही मुतनाज़ हो गया है, तो आगे हम कैसे बढ़ेंगे?
क्या चीज मुतनाज़ हुई है उसमें, क्या चीज?
देखिए हो गई ना, एमक्यूएम भी चली गई, पीपल्स पार्टी भी चली गई, मेरे ख्याल में पीटीआई भी कहती है
Let us pin point.
देखें देखें मैं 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 आपको बताऊँ ना जी, वो कबल कबल वक्त इलेक्शन अपनी जगह, लेकिन एक कंट्रोवर्सी बनी हुई है।
कबल वक्त इलेक्शन कर ले। जी
पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं कि जी आपका इशू बना हुआ है, तो why don't you sit down and sort it out. आपके पास दो लोगों ने किया है, एक तो गवर्नमेंट ने सारा डेटा कलेक्ट किया है, एक आर्मी वाले ने भी डेटा कलेक्ट किया है।
हाँ,
दोनों पार्टीज को बैठाएं, आर्मी वाले के अपना डेटा दिखाएं, इनको के अपना डेटा दिखाएं। ये नहीं मैं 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 मैं
हमने ये भी कहा कि किसी एक
राना साहब हो नहीं
मैं
में
सकता, ये हो नहीं सकता।
राना साहब, let me just finish. नहीं नहीं, मैं मैं बताऊं, ये आप बैठकर आप करें, ये एक हफ्ते का काम है। Why does why don't they why does the government accept this?
ji.
Ji
Why don't they sit with them and sort it out? या ये हो
जी राना अफजल साहब, क्विक रिस्पांस में मैंने निजामी साहब की जानिब जाना है,
हमने देखें, कराची से कराची के कुछ एरियाज का ऑब्जेक्शन आया, गवर्नमेंट ने ऑफर किया कि किसी एक सैंपल एरिया में फिर से करा लो, फिर नहीं कराया।
करें।
नहीं आया ऑफर, बिल्कुल ऑफर नहीं आया,
नहीं आया ऑफर?
आया बिल्कुल।
बिल्कुल नहीं आया, बिल्कुल।
अच्छा चले, अच्छा चले, now we got your response.
आप आप सारे।
Nizami साहब, आपको कहाँ मामला जाते हुए दिखते हैं, क्योंकि 10 नवंबर की डेट इलेक्शन कमीशन ने तो काफी कह दिया है साफ। Let's say कि अगर ये डेट हम डेडलाइन पास कर जाते हैं, जो मुझे लग रहा है आज के प्रोग्राम से कि ये डेडलाइन हम नहीं मेक करेंगे, तो क्या इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकती है कि जी ये हुकूमत हमारी बात नहीं मान रही, तो अब जो सेंसस हमने कराया उसके तहत ही इलेक्शन होंगे और उसके तहत ही हल्की बंदियां होंगी?
जी हाँ, वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, लेकिन उससे पहले पॉलिटिशियंस को चाहिए कि भाई बात मुझे भी कर लेने देना, आप इंटरप्ट कर रहे हैं आप।
जी जी आप आप बात करें निजामी साहब।
जी
कौन कर रहा है?
हाँ जी, मैं ये कह रहा था कि इसके लिए देखें, सबसे पहले तो कल जो इजलास हो रहा है उसमें इनको हर हालत में कंसेंसस पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। आ, अगर कुछ पार्टीज़ का ख्याल है कि वो इस तरह इलेक्शन को पोस्टपोन कराएंगे या किसी के आला कार बन के ऐसा करना चाहते हैं तो और बात है। अदरवाइज़ इस लास्ट स्टेज पे सेंसस को मुतनाज़ बनाना, अब जिस तरह एम क्यू एम का स्टैंड तो बहुत ही अजीब सा है, वो फारूक सत्तार साहब का तो तकिया कलाम बन गया कि हमें विक्टिम सिंड्रोम है कि हमें दीवार से लगाया जा रहा है। वो कहते हैं जी कराची के अंदर ब्लॉक सिस्टम पे नहीं हुए और अब जाके उनको सारा ख़राबी नज़र आई है और वो कहते हैं जी कराची की आबादी तो तीन करोड़ है और डेढ़ करोड़ बढ़ाई। इस तरह की फैंटेस्टिक किस्म की जो
जी जी,
इल्ज़ाम है या दावे हैं उनकी बेसिस पे तो सिवाय इसके कि एक कंसेंसस पैदा ना होने दिया जाए या सियासी पोस्चरिंग है, आ, मुझे कोई बात समझ नहीं आती
मगर निजामी साहब कंसेंसस पैदा होते हुए नजर नहीं आ रहा। दूसरी तरफ से हमने देखा है कि जो जी जो जो एक जी
जी। और जहाँ तक भी जी मैं ये अर्ज़ कर रहा था जी जी मैं अर्ज़ कर रहा था कि पीपल्स पार्टी का मसला ये हो गया कि इलेक्शन आने वाले हैं और उनके ऊपर 2014 से लेके इल्ज़ाम लगता आ रहा है कि वो फ्रेंडली अपोजिशन है और आ, वो पीपल्स पार्टी से पी एम एल एन से मुकमुका कर लेती है।
निजामी साहब
तो अब वो even at the cost of their own interest opposition कर रहे हैं। और इस मामले में मुझे सबसे ज़्यादा जो बुनियादी फ़र्ज़ है वो हुकूमत वक्त का होता है कि वो कंसेंसस पैदा करे।
बिल्ड करे।
और शहबाज शरीफ हों या ख्वाजा साद रफ़ीक हों और बाकी लोगों के जो बयानात हैं वो इस मामले में कंसेंसस पैदा करने में एक बहुत बड़ी मुश्किल है कि वो ख्वाजा साद रफ़ीक ट्वीट्स भी कर रहे हैं, दावे भी कर रहे हैं।
जी जी जी,
साद रफ़ीक साहब जो हैं, शहबाज शरीफ साहब करप्शन के इल्ज़ाम लगा रहे हैं जरदारी साहब पे। तो इन हालात में अगरचे खुर्शीद शाह और इनके लोग बाकी सब बैठ के बातचीत भी करते हैं एक दूसरे से, तो इसमें इनको कोई अब मुल्क के लिए जमहूरियत के मफाद के लिए भी इनको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा।
तो मगर आप आपने बता दिया कि अयाज सादिक साहब के लिए जो मामलात हैं वो काफ़ी मुश्किल कर दिए गए हैं, मगर मैंने देखा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी वो कहें सामने लाए या ना लाए, राना साहब मैं आपसे भी पूछूंगी, मगर अपनी ही मुश्किलात के अंदर घिरी हुई है। आज फवाद चौधरी साहब ने कोर्ट के बाहर क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं।
तो Noon Leeg की जो सीनियर लीडरशिप है उसने ये हकीकत तस्लीम कर ली है कि नवाज शरीफ माइनस हो चुके हैं, लिहाजा वो अपने आप को उनसे डिस्टेंस कर रहे हैं और ये अच्छी बात है। मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप का ये कदम दुरुस्त कदम है, लेकिन अगला कदम क्या होना चाहिए पाकिस्तान में, वो इलेक्शंस हैं।
राना अफजल साहब, ये उनका कह देना कि जितनी भी सीनियर लीडरशिप है और आप सीनियर लीडरशिप सीनियर लीडरशिप के अंदर आते हैं, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया है कि जी माइनस नवाज फॉर्मूला होगा।
<laughs> देखिए, माइनस नवाज तो हो गया, he is no more the prime minister. हमारे दूसरे नए प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अब्बासी साहब काम कर रहे हैं और हम अपने केसेस लड़ रहे हैं। वो उसका तो एक अलग डायमेंशन है, गवर्नमेंट काम कर रही है। जो आपने आज जो प्रोग्राम रखा है वो अगले इलेक्शन के बारे में रखा है। अब अगले जो चीज़ें इन्होंने काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में डिस्कस करनी है वो कल आ, उस कमेटी में डिस्कस कर लें जो which is led by the speaker National Assembly, और इनको रिजॉल्व करें। कंसर्न्स क्या हैं? फ़ौज ने गड़बड़ की है, फ़ौज कहीं एबसेंट थी, अगर ये इल्ज़ाम किस पे लगा रहे हैं, Noon Leeg पे लगा रहे हैं बैड सेंसस करने का या फ़ौज पे लगा रहे हैं?
हम्म
मेरा तो ख्याल है कि ड्यूरिंग सेंसस ऑब्जेक्शन नहीं आया, उससे पहले ऑब्जेक्शन नहीं आया, जब रिजल्ट्स आए पिटीशन तो उसके बाद में हुई हैं, जब रिजल्ट्स के ऊपर देखिए पहले आप रुकवा लेते।
पिटीशन में क्यों गए? नहीं, उसके दौरा हुए, दौरा हुई है, दौरा हुई।
एमक्यूएम की तो दौरान हुई है ना, मार्च में हुई है जी।
सिंध की, सिंध हुकूमत की भी दौरा हुई है,
देखिए
अच्छा,
प्लीज उसके रिकॉर्ड।
क्या इशू
हाँ
प्रोसीजर के हवाले से,
मुझे बताएं
हाँ
प्रोसीजर के हवाले से
एजेंडा क्या,
हाँ
हुई है
वो जो इंटरनेशनल यूनाइटेड नेशंस का परफॉर्मा था,
हाँ, जिले वाइज रिजल्ट शेयर नहीं, नहीं
जी।
हमने वो हर जगह इनकी कमेटीज में दिखाया कि उसी परफॉर्मे पे
ठीक
नहीं हुई है,
इलेक्शन हुआ है,
ठीक सर, मुझे एक वक्फा लेना है, मगर एक छोटा सा सवाल आपसे मैं पूछती चली जाऊंगी।
रिकॉर्ड पड़ा है।
अगर कब्ल वक्त इलेक्शन हो जाते हैं या आप मुतालबा जैसे कर रहे हैं, तो फिर सेनेट इलेक्शंस का क्या होगा सर?
अभी जवाब दूँ बाद में।
जी,
देखिए जी, जहाँ अगर कबल वक्त इलेक्शन हो जाते हैं तो नेचुरली फिर तो सेनेट इलेक्शन जो मार्च में होना है, अगर उससे पहले होंगे तो डिले हो जाएगा।
वो नहीं होंगे,
देखें अगर ये अगर, अगर ये इस तरह ही चलता रहता है तो होना क्या है, सेनेट इलेक्शन के अंदर very clear, everyone knows it, crystal clear कि
उसका ताल्लुक कोई नहीं है उसके साथ।
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भारी हो जाएगी।
पाकिस्तान मुस्लिम पीएमएलएन सेनेट में भी उसकी मेजॉरिटी, यहाँ भी मेजॉरिटी, लोअर हाउस में मेजॉरिटी, बासठ तिरसठ ख़त्म कराना तो आप ये ख़त्म कराएं दोनों में ख़त्म।
हाँ, तो ये पाकिस्तान के अवाम ने हमें राइट देंगे ना,
अगर ये नहीं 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 what ever it is, मैं आपको पता है फैक्ट बता रहा हूँ।
मतलब आप ये तो गॉड गिवन है,
आप फिर जो भी चाहें, आप तो बासठ तिरसठ ख़त्म कराकर नवाज शरीफ को फिर प्राइम मिनिस्टर बना सकते हैं, मेजॉरिटी दोनों जगह है।
तो अगर हम बनाएंगे तो अवाम की ताकत से बनाएंगे।
लेकिन जो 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 होने वाला होना क्या है, जो मैं आप देख रहा हूँ कि इंटेंशनली ये क्राइसिस क्रिएट जा रहा है, पीएमएलएन ये क्रिएट कर रही है, and people are playing into their hands.
नहीं, क्यों कर रही है?
Create क्यों करना चाहती, they want नहीं, वो अगर सीरियसली चाहती तो ये दो महीने सेनेट के नहीं, मैं इसकी बात कर रहा हूँ दो हज़ार अठारह की इलेक्शन की, ये अगर चाहती कि 2018 इलेक्शन टाइम पर होता तो ये पहले ये स्टार्ट कर दी थी, ये प्रोसेस जो अब स्टार्ट कर रही है।
वो तो चाहते हैं कि सेनेट इलेक्शंस हो। तो आप आप ये कह रहे हैं कि वो चाहते ही नहीं कि टाइम पे हो इलेक्शन,
मैं ये कहता हूँ ये पीएमएलएन भी नहीं चाहती ये टाइम पर हो, ये नहीं चाहती ये इलेक्शन हो, और ये चाहती है कि ये एक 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 मजलूम पार्टी बनकर निकल जाए। ये इन्हें निकलना है बाहर, इन्हें निकलना है। Serious crisis is coming into it. जो हमें जो नजर आता है, जो पीटीआई को जो नजर आता है, देखिए जी, कॉल अ स्पेड अ स्पेड। आजकल हमारा पीटीआई का graph is way up, way going up, PMLN is going down.
बहुत बड़ी
जिसके बाद जिसके
बाकी ये
गलतफहमी है।
लिए आप कब्ल वक्त इलेक्शन करने का मुतालबा कर रहे हैं।
तो ये मेरा अपना अपना अंदाज मेरा ये तो इसलिए we are for it, we want election to take place, we want जो आइन में जो लिखा है तरीका उसका प्रोसेस हो, और हमारा ये हक बनता है कि अर्ली इलेक्शन कॉल करना आपका हक बनता है कि उसको दूसरा करे, जो भी डिसाइड होता है, it is not unconstitutional.
जी ठीक।
Asking for this, जो भी प्रोसेस है कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस, उसके थ्रू फॉलो करके we go for it, we are asking this.
ठीक sir, मुझे एक वक्फा लेना है, मगर वक्फे के बाद जो करप्शन ड्राइव चली हुई है उसके हवाले से एक बहुत ही अहम आज एक स्टोरी I है, उसके ऊपर भी बात करेंगे वक्फे के बाद। Welcome back नाजरीन। मर्दमशुमारी जो है वो भी कंट्रोवर्सी का शिकार हो चुकी है। ससी साहिबा, ये बताइए कि जिस तरह राना अफजल साहब ने कहा कि देखें मर्दमशुमारी जो थी वो फ़ौज ने भी की और सूबाई हुकूमतों ने भी की, फेडरल गवर्नमेंट ने भी की, मगर सिर्फ जो मसला है वो सिंध में ही क्यों आया? ना बलोचिस्तान इसके ऊपर नाखुश, ना पंजाब इसके ऊपर नाखुश, हालांकि उनकी सीटें कम हुई हैं। खैबर पख्तूनख्वा भी उनको दो सीटें ज़्यादा मिली हैं तो वो भी कुछ नहीं कह रहे, सिर्फ कब्ल वक्त इलेक्शन का डिमांड कर रहे हैं।
सिंध को बाईस तेईस बाईस तेईस फीसद से कभी बढ़ने ही नहीं दिया गया।
पांच सीटें
98 की आदमशुमारी पे भी हमारी रिजर्वेशंस और सारी पार्टीज के वो भी है। अभी आदमशुमारी शुरू ही नहीं हुई थी, सीएम हाउस में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इस चीज़ की गवाह है कि हमने अपने खदशात रखे थे। मॉनिटरिंग टीम के कितने चक्कर लगे हुए लॉ मिनिस्टर्स को हेड करे सिंध के। दूसरी बात, आज शुमारियात की स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई है जिसमें हरी राम, सेनेटर हरी राम जिसने कहा थरपारकर में उस वक्त आदमशुमारी की गई जब सारे लोग नकल मकानी कर चुके थे, या साहिली पट्टी में। जमालदीनी साहब से आप पूछे कि छह अजला में उनकी बलोचिस्तान का क्या हाल है।
ठीक,
आज जफरुल्लाह जमाली साहब ने जो बात की है उसको भी आप कंसीडर करें।
हम्म,
और बात यह है कि आदमशुमारी के हवाले से आपकी ब्लॉक एलोकेशन जो है या सॉरी ये सेंसस के जो नताइज हैं, फौज पर किसी ने जो है हमने इल्ज़ाम तराशी नहीं की।
जी जी,
हम तो चाहते हैं कि उनके नताइज, हमारी फौज अपनी है, वो कभी भी उसने के, और सिविलियन साइड के नताइज वो लेकर आप जो है सूबों के साथ मिलकर बैठते देखें। लेकिन ये बात है एक अपनी जगह पे, इलेक्शन हम वक्त पर चाहते हैं, हम चाहते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है वो पूरी करे। आज अगर गवर्नमेंट चाहे एक दिन में मीटिंग मीटिंग कर ले काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की, उसमें ये आपका कम से कम ये लेजिस्लेशन का मामला हल हो जाएगा।
ठीक है। अच्छा, इसका हल इसका हल पूछ लेते हैं ना राना, मीटिंग कर लें काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में, और जो फौज के इदाद शुमार है वो इनके साथ आप कंपेयर कर लें, मामला हल हो जाएगा।
देखिए, मैं फिर से आपको बताता हूँ कि फ़ौज गई थी मरकज़ से, बाकी तमाम अमला सूबे का था और सूबे के डीसीज ने इनके लोकल इलेक्शन कमीशन ने दिया। वो वहाँ के स्कूल टीचर, मैं मेरी बात आप सुन लीजिए, वो वो ये
एक भी कॉपी शेयर नहीं हुई है। नहीं, बार बार एक बात
अब वो बात
इनके
हो रही है ना, मुनीज़े
मुकम्मल कर लें,
वो इनके
नहीं है
फिर मैं आपकी
वो
ये,
जानिब आऊंगी,
इनके इन,
एक चीज में
मुकम्मल तो करने दें।
वो इनके स्कूल टीचर थे।
बैठी हूँ हम एक, हम
अच्छा चले, आप इसको
वो
एक ही रिजल्ट अभी तक
आप इसे करती है
देखें ना, मुझे रोक रही है ना बात
हमसे शेयर नहीं हुआ,
चले बात तो उनको मुकम्मल करने
करने से।
अभी तक मुझे नहीं
दे।
अच्छा
पता है कि
अच्छा बात मुकम्मल करती हूँ तो फिर मैं आपकी जानिब आऊँ, मुकम्मल तो
देखें देखें
नहीं, ये बार बार ये कहना
करने दें।
वो ये बात सुनना नहीं चाह रही।
मुझे तकलीफ हो रही है कि हम पिटीशन से लेकर हर चीज में
<laughs>
अच्छा आपने अपना प्रोटेस्ट कर
गए हैं।
वो पिटीशनें करें
दिया ना, अब
नहीं, प्रोटेस्ट
आप।
अब उनसे उनको बात तो मुकम्मल
की बात नहीं है, ये
हाँ
करने दे, फिर
फकत हमें ये बताएं
ये
ससी फिर
कि फौज वाले
<laughs>
बात नहीं आगे बढ़ सकती, फिर क्या करें?
रिजल्ट और ये नहीं, बात की बात ये है कि गोल गोल घूम रहे हैं ना।
देखें आप पिटीशन करें ना जी गोल गोल।
अच्छा। मैं हम गलत कह रहे हैं या कोई,
अच्छा चले इस मामले से निकल आते चूंकि इसका कोई हल नजर नहीं आ रहा। आरिफ निजामी साहब आपकी जी जी जी
नहीं नहीं मैं हल है। देखिए ना, बात यह है कि ये कह रही हैं कि नकल मकानी हो गई। सेंसस एक ही दिन क्यों होता है कि जो नकल मकानी करके कहीं तो वो गिना जाएगा।
तो हरीराम साहब गलत कह रहे हैं। आज हमारे
अच्छा अच्छा
गलत कह रहे हैं,
स्टैंडिंग कमेटी की मीटिंग हुई है, उसके डिटेल्स लेने
देखें एक आरिफ निजामी
गलत कह
आज।
साहब, अच्छा एक सेकंड मुझे इजाजत दीजिए।
रहे हैं।
आरिफ निजामी साहब, इसका हल नजर नहीं आ रहा और दूसरी तरफ से जो रिटायर्ड जनरल हैं उन्होंने बहुत सारे बयानात दिए हैं और इस मामले को देख के ही बयानात दिए, वो क्या दिए आपको दिखाते हैं।
लिहाजा मैं तो बहुत हाईली रिकमेंड करता हूँ कि एक टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट किसी तरीके से हम लें। अब जो सुनने वाले हैं वो बोलेंगे कि जी ये मार्शल लॉ है, कोई जुडिशल मार्शल लॉ है, फलाना मार्शल लॉ है, कोई मार्शल लॉ नहीं है। ये मैं एक्सपर्ट्स की बात कर रहा हूँ, जहाँ पर हमको पहुँचा दिए तो उन एक्सपर्ट्स की मदद से हम बाहर निकल सकते हैं और फ्री एंड फेयर इलेक्शन कर लें तीन साल चार साल के बाद, लेकिन अभी नहीं हो सकता, अभी करना नहीं चाहिए हमें।
आरिफ निज़ामी साहब, ये थे रिटायर्ड लेफ्टिनेंट जनरल तारिक खान साहब और ये जो कह रहे थे आपने सुन लिया, तो आपको क्या लगता है कि जिस तरह ये कह रहे हैं कि दो तीन साल तक इलेक्शंस नहीं होने चाहिए, ये सारे मामलात ठीक होके होने चाहिए, आपको क्या लग रहा है ये ऐसे ही होने जा रहा है?
देखिए जी, एक तो ये रिटायर्ड जर्नैलों ने बड़ी कन्फ्यूजन मैंने मचाई हुई है। मुख्तलिफ चैनल पर तशरीफ़ लाते हैं, आ, सारी उम्र उन्होंने नौकरी की हुई है, उसके भी मुस्तफ़ीद हुए हैं। अब ये हमें बता रहे हैं कि सियासत किस तरह करनी चाहिए। मुझे ये समझ नहीं आती कि पाकिस्तान के अंदर बहुत चीज़ें गैर मुतनाज़ हैं। पार्लियामेंट्री निज़ाम, फेडरल सिस्टम, यानी नाइनटीन सेवेंटी थ्री कॉन्स्टिट्यूशन के तहत बाकी जो हकूक़ हैं, फ्रीडम ऑफ प्रेस, ये सारी चीज़ें तय हो चुकी हुई हैं। सेंसस का मामला जो है ये भी एक तयशुदा अमर है। अगर इसमें अब जो थोड़ा बहुत ये खासा आप कहेंगे कि इर्तिआश है या इख्तलाफ राय है, उसको भी सियासतदानों को आपस में हल कर लेना चाहिए। यहाँ पे ये जो टेक्नोक्रेट्स की बात करते हैं, जो ये जितने भी यहाँ पे मार्शल लॉ लगे हैं या नहीं मार्शल लॉ, ये टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट्स थी। शौकत अजीज़ क्या थे? वो टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट थे।
हम्म हम्म
अयूब खान डॉक्टर मकबूल आपको ले गए, बाईस ख़ानदान बने, आधा मुल्क टूट गया, वो भी टेक्नोक्रेट थे।
हम्म
जो भी आमराना दौर में आता है उसमें आप जो मर्जी टेक्नोक्रेट ले आएँ। तो ये टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट या ऐसी गवर्नमेंट जो कि ऊपर से कोई जनरल आइंदा खान उसके निगरान बन के बैठ जाएं, ये पाकिस्तान में ना चल सकी है ना चलेगी, वो बल्कि जो थोड़ा बहुत मुल्क बचा हुआ उसका भी बेड़ा गर्क हो जाएगा।
मगर मगर आरिफ निज़ामी साहब, अब तो ये भी बातें हो रही हैं कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसके अंदर से एक लीडरशिप बैटल जो है वो सामने आ रहा है और दोनों जो शरीफ बरादरान हैं, मियाँ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब, वो शायद एक पेज पे नहीं है और खुल के उन्होंने इसका इजहार भी किया है। तो इस हवाले से कि जी मियाँ नवाज शरीफ साहब जो है अब वो पीछे हटेंगे, शहबाज शरीफ साहब को सामने आना चाहिए, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
जी ये देखें, इसमें मियाँ नवाज शरीफ की अप्रोच ये है कि, और उनकी अप्रोच के पीछे भी एक जस्टिफिकेशन है कि उनके लिए जो है ना ऑफेंस ही बेस्ट डिफेंस है। लेकिन दूसरी तरफ यह है कि पाकिस्तान में एक बड़ी अनोमलस सिचुएशन पैदा हुई है पहली दफ़ा तारीख़ में कि हुकूमत मौजूद है, वज़ीर आज़म फ़ारिग हो गए, अब नए वज़ीर आज़म आ गए।
हम्म हम्म
अब यानी एक तरफ मियाँ नवाज शरीफ बोर्ड में, दूसरी तरफ जो हुकूमत है वो हुकूमत के बोर्ड में।
हम्म
मियाँ नवाज शरीफ डिफाइंड टोन कर रहे हैं, उनके जो वज़ीर आज़म हैं उनके नामज़द करदा, उनके मनपसंद, वो चार पांच मीटिंगें जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की भी हो चुकी हैं, जो फौज की फरमाइश होती है वो पूरी कर देते हैं।
हम्म
अब ये जो अकाउंटेबिलिटी बिल था उसमें तो मुस्लिम लीग ने नहीं नाम लिया कि जजों या जर्नैलों को शामिल किया जाए, तो दोनों स्टैंड चल रहे हैं।
हम्म ये अहम बात है
अब आ गए आप शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के डिफरेंसेस के बारे में आपने पूछा है जो मुबैना है।
जी।
मियाँ नवाज शरीफ चाहते हैं कि हार्ड लाइन लें, शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि जनाब भाई साहब आप ये कम अज़ कम सेनेट के इलेक्शन हो रहने दें, आप इलेक्शन में हमारी पार्टी जो है वो बेहतर नताइज दे देगी, तो आप इसको आप एप्पल कार्ट को अपसेट ना करें। मियाँ नवाज शरीफ को ये पता है कि माइनस वन फार्मूला जो है उसके तहत शहबाज शरीफ जो है उनको आशीर्वाद हासिल है मुख्तदिर अदारों की कि वही अगले प्राइम मिनिस्टर होंगे।
जी।
अब इस हवाले से शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मियाँ नवाज शरीफ के आशीर्वाद से ही होंगे। लेकिन मसलन आज आपने एक डिफरेंस नोट किया होगा कि उनके मियाँ नवाज शरीफ के एलाइज़ के साथ जो दो तीन दिनों में मीटिंग्स हुई हैं, उनके वज़ीर आज़म से मीटिंग्स हुई हैं, उन सब में और उनके बाद अपने वज़रा जिसमें ख्वाजा साद रफ़ीक का नाम मैं ख़ास तौर पर लूँगा, वो कहते हैं कि जनाब आप इतनी ज़्यादा डिफाइंड टोन ना लें।
जी। जी। जी जी।
मसलन आज पहली दफ़ा मियाँ नवाज शरीफ ने मीडिया से बात नहीं की नैब की पेशी के मौके पर, और जो उनके वज़रा में जो पहले फ़ौज या अदलिया को बगैर नाम लिए अटैक किया जाता तो नहीं किया गया, और ज़्यादा जोर जो है जरदारी साहब और इमरान खान, तो इसका मतलब है वो ख़ुद भी उनको ये एहसास हो चला कि ये लाइन नहीं चल सकती।
मगर आज आरिफ निज़ामी साहब कता कलामी माफ़, मगर आज मरियम नवाज साहिबा की जो ट्वीट्स आई हैं ना, जी आरिफ निज़ामी साहब, जो मरियम नवाज साहिबा की ट्वीट्स आई हैं ना, वो इस हवाले से जो आज डिटेल्ड जजमेंट आई है उस हवाले से काफ़ी सख्त है। मगर अगर इस बात को आगे बढ़ाए नुमान वज़ीर खटक साहब, जिस तरह के आरिफ निज़ामी साहब भी कह रहे थे कि जी जो रिटायर्ड जनरल हैं उन्होंने शायद एक पट्टी पढ़ा दी, मगर बहरहाल ये एक बात हो रही है। तो अगर टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट या लेट से केयर टेकर गवर्नमेंट की बात होती है और कहते हैं कि जी नब्बे दिन से ज़्यादा हो जाए ताकि मरदमशुमारी भी सही मायने में हो जाए और ये हल्का बंदियाँ भी सही मायने में हो जाए, तो क्या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक्सेप्टेबल होगा?
नहीं नहीं, हमें प्राइमरीली कॉन्स्टिट्यूशन में टेक्नोक्रेटिक गवर्नमेंट की कोई कोई कहीं लिखा ही नहीं है और हो ही नहीं सकती। It's not constitutionally right. So we do not support any such unconstitutional technocratic
माफ़ कीजिएगा, टेक्नोक्रेट किसी भी सियासी जमात को काबिल कबूल नहीं पाकिस्तान में, समेत पीटीआई के।
हाँ, तो वो वो तो वो नहीं है, जहाँ नन वुड एक्सेप्ट। जैसे हमने पहले भी देखा
मगर केयर टेकर गवर्नमेंट अगर नब्बे दिन से ज़्यादा चली जाए तो
तो नब्बे तो उसका छः महीने तक तो चल सकती है, वो एक्सटेंशन उसको मिल सकती है तीन महीने और।
तो काबिल कबूल होगी पीटीआई को।
देखिए हमें तो ये, हमें तो नहीं, हमें तो ये है कि जी हम तो कहते हैं आप तो इलेक्शन 2018 जून में जो करना चाह रहे हैं, हम तो कहते हैं इमीडिएट इलेक्शन होना चाहिए कि ये अभी जो गवर्नमेंट चल रही है ये तो गवर्नमेंट ना देखे ना क्या गवर्नमेंट थी। मैं मैं मेरी मैं,
मगर देखिए ना, केयर टेकर गवर्नमेंट से मैं स्पेसिफिकली आपसे ये सवाल कर रही हूँ चूंकि ये क़यास आराइयाँ हो रही हैं, इसलिए मैं वाज़ेह मौक़िफ़ पीटीआई का जानना चाह रही हूँ।
देखिए मैं देखिए ना अब आप क्या ये गवर्नमेंट ये
मेरा तो ख्याल है क्या सराइयाँ दम तोड़ गई बीबी, आप उनको हवा दे रही हैं।
<laughs> नहीं नहीं नहीं, मैं बिल्कुल नहीं दे रही आरिफ निज़ामी साहब,
मुझे तो लगता है कि they have died down. अब पहले बात हो रही थी।
नहीं
कल ही स्टेटमेंट्स आई हैं। आप रिटायर्ड जनरल तारिक खान की आपने देख ली ना?
नहीं, ये ये जो बहुत इसका गुजर चुका टाइम, अब ये आप टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट भी बनाना जा रही हैं।
हाँ,
नहीं
नहीं, टेक्नोक्रेट नहीं, मगर केयर टेकर की बात तो हो रही है जी।
नहीं मैं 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 आप बताऊँ ना कि देखिए ना अब ये सीरियसनेस सीरियसनेस इस गवर्नमेंट की ये देखें ना कि आपने ये बिल मूव करना चाह रहे थे पिछले सात दिनों से, आज तो वो प्रोरोग हो गई असेंबली, नेशनल असेंबली, लेकिन आप ये बिल एक डालना चाह रहे थे, टू थर्ड मेजोरिटी से इसको पास होना था।
नहीं, केयर टेकर तो बात की बात है ना, फिलहाल तो टेक्नोक्रेट्स की बात हो रही है।
How many MNAs were sitting over there?
देवर बिल्कुल हमारा कोरम पूरा था,
Do you were they were there two third? They were not even one third sitting over there.
हम बिल पास
और
ये तो
करने की पोजीशन में थे, हमने सिर्फ कंसेंसस की खातिर पोस्टपोन किया है
मैं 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 एंड कल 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 जो प्रोरोग हुआ है, कल कल
कंसेंसस की खातिर जो कल कंसेंसस है,
सिर्फ।
कल कल जो प्रोरोग हुआ उस वक्त छत्तीस एम एन ए बैठे हुए थे सिर्फ।
ठीक।
On a house of 270, 36 MNA sitting.
देखें अंदर अंदर लॉबी में भी बैठे होते हैं।
This is the seriousness. This is the seriousness of the government.
अच्छा, वो ये कह रहे हैं कि लॉबी में भी बैठे होते हैं, मगर ससी एक सवाल मैं आपसे करूंगी, जहां तक नेशनल अकाउंटेबिलिटी कमीशन का हवाला है, उधर ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आप सब ने कहा जी जन जनरल्स और जजेस का कोई एहतसाब नहीं होना चाहिए, मगर अभी कुछ ही देर पहले बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये कहा है कि ये बहुत अनफॉर्चुनेट है, एहतसाब होना चाहिए, अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, नहीं तो सही मायने में एहतसाब नहीं लगेगा।
नहीं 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 छोड़े जी।
तो क्या आपकी जो पार्टी है वो वो काम कर रही है जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को नापसंद है? चूंकि फरहतुल्लाह बाबर साहब भी ये कहते रहे कि ये एहतसाब होना चाहिए।
पहली बात ये कि जो पहले डिस्कशन हो रही थी तो उसमें ज़रूर मैं भी अपना इनपुट दूंगी।
ये सवाल का जवाब ज़रूर दीजिए क्योंकि लोग जानना चाहते हैं, कंफ्यूज्ड हैं लोग।
ले, नहीं ये ये भी ले, लेकिन हाँ, लेकिन ये जो अभी बात मैं क्योंकि इंटरप्ट नहीं कर रही थी इनको, जमहूरी हुकूमत को अपने टेन्योर पूरा, पूरा करने का पूरा हक होना चाहिए और यह हुकूमत जो है पूरे।
जी ठीक है।